Hello everyone, in this video we are going to do class 6 to 8 activity sheet number 11. Date है इसकी 29 January 2022 और इसको शुरू करने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। डियर लर्नर्स, आप अनअकैडमी पे कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल में पार्ट ले सकते हैं, the Unacademy combat. Every Sunday इस फ्री टेस्ट में पार्ट लेकर आप scholarships, medals and merit certificates जीत सकते हैं। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के थ्रू फ्रेम्ड क्वेश्चंस होंगे both in English and Hindi. Real time leader board generate होगा after every question. Personalised scores and rating से आप अपना परफॉर्मेंस इवेल्युएट कर सकते हैं। डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा हर क्वेश्चन का और सबसे इंपॉर्टेंट, टॉप परफॉर्मर्स को मिलेगा merit certificate, medals and you can win scholarship worth rupees one crore. साथ ही अनअकैडमी लाया है limited period offer. 12 months and above के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 3 मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ एंड अबव के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 6 मंथ का creative corner subscription free. Description में सभी लिंक दिए हुए हैं। मेरा code BLOWM10 use करें टू इनरोल फॉर फ्री। इतना ही नहीं, इस कोड से आप कोई भी सब्सक्रिप्शन बाई कर सकते हैं 10% ऑफ पर। सो लर्नर्स, अनअकैडमी के साथ let's crack it. Okay, so students, चलिए अब वर्कशीट कंटिन्यू करते हैं। Hello children, it can be a lot of fun to enjoy things around us rightfully. यानी कि हेलो डियर चिल्ड्रंस, देखिए बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, बहुत अच्छे से अगर हम अपने आसपास की चीज़ों को यूज़ करें, अगर हम अपने आसपास की चीज़ों को राइटफुली यूज़ करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा फन होता है। It is our right to go to school, to walk on roads, go to a hospital, to a monument, a park and a temple. It is also our right, right to enjoy the flag hoisting on our national festivals. ये हमारा हक बनता है कि हम स्कूल जाएं, हम अपने जो सड़कें हैं उन पर चलें, हॉस्पिटल जाएं, किसी मॉन्यूमेंट में जाएं, पार्क में जाएं, चाहे टेम्पल में जाएं। ये हमारा राइट है, हम ये कर सकते हैं। और ये हमारा राइट, एक हमारा राइट ये भी है कि जब हमारे नेशनल फेस्टिवल पर फ्लैग होस्टिंग होती है, यानी जब ध्वजारोहण होता है, तो हम वहाँ पर भी जा सकते हैं। ये भी हमारा हक है, ये भी हम कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हमें कोई रोकेगा नहीं। It it's all free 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 as it is our right. और ये एकदम फ्री होता है, ठीक है, मुफ्त होता है, क्योंकि ये हमारा राइट है, ये हमारा हक है, हम इसे आराम से कर सकते हैं, ठीक है। हम चाहें तो फ्लैग होस्टिंग पे जा सकते हैं, नेशनल फेस्टिवल्स पर जो फ्लैग होस्टिंग होती है वहाँ पर जा सकते हैं, हम सड़कों पर चल सकते हैं, स्कूल में जा सकते हैं, मॉन्यूमेंट में जा सकते हैं, हॉस्पिटल में जा सकते हैं, कहीं पर भी हम ईजिली जा सकते हैं, चाहे वो पार्क की बात हो या टेम्पल की। तो here is a story where a child like you not only enjoys his rights but is responsible too. तो देखिए यहाँ पर एक ऐसे बच्चे की कहानी दी गई है जो ना ही सिर्फ अपने हकों को एंजॉय करता है, ना ही अपने राइट्स को एंजॉय करता है, साथ ही साथ वो काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल भी है। Read and enjoy, understand the message behind the story. तो यहाँ ये स्टोरी हम पढ़ेंगे और जो मैसेज इसके अंदर दिया गया है, जो शिक्षा है इस स्टोरी के अंदर, उसे समझने की कोशिश भी करेंगे। It was twenty six January Republic Day. तो ट्वेंटी सिक्स January की स्टोरी है, रिपब्लिक डे होता है उस दिन, ठीक है। Manav was dressed in white clothes and white canvas shoes. तो मानव ने वाइट कलर के कपड़े पहने थे और वाइट ही शूज़ पहन रखे थे। He admired himself in the mirror and smiled. वो मिरर के सामने जाकर खुद को देखता है और मुस्कुराता है। He left his home early to attend the flag hoisting. और वो अपने घर को जल्दी ही छोड़ देता है। किसके लिए? मतलब छोड़ने का मतलब वो निकल जाता है अपने घर से जल्दी ही, क्योंकि उसे फ्लैग होस्टिंग को अटेंड करना होता है, यानी ध्वजारोहण में जाना होता है। It had rained the previous night. Small puddles of water were all over the road. यानी कि पिछले ही रात बारिश हुई थी, इसलिए जो पूरी सड़क थी वो छोटे-छोटे पानी के पुडल से घिरी हुई थी, यानी पानी के गड्ढे इस तरीके से हो रखे थे छोटे-छोटे पूरे सड़क पर। Manvi and her neighbours also left home. Manvi और उसके कुछ नेबर्स भी, यानी पड़ोसी वगैरह भी घर को, घर से निकल जाते हैं ध्वजारोहण के लिए। She was wearing a bright saffron dress and shoes. तो यहाँ आप मानवी की बात कर रहे हैं, मानवी भी एक गर्ल है जो क्या कर रही है, जिसने एक ब्राइट सेफरन ड्रेस पहन रखी है और शूज़ पहन रखे हैं, यानी कि हल्के कलर की सेफरन ड्रेस है उसकी और शूज़ हैं। Manvi splashed the water in the puddles and laughed. तो मानवी क्या कर रही है, अपने आ, खेल रही है पानी के गड्ढों में, बार बार अपने पैर डाल रही है, कूद रही है और हंस रही है। तो अब यहाँ पर ये जो मानव है वो कहता है मानवी से बी रिस्पॉन्सिबल, हमें रिस्पॉन्सिबल रहना चाहिए। Manav told Manvi do not dirty your shoes, they will be wet and muddy. तो अब मानव मानवी को बताता है कि हमें अपने शूज़ को गंदा नहीं करना चाहिए, जिससे वो अगर हम ऐसा करेंगे तो वो गीले हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा कीचड़ से सन जाएंगे। He tried to stop her. Manvi, your mother will have a difficult time washing and drying them. Manav Manvi को समझाता है कि अगर तुम अपने शूज़ गंदे करती हो तो वो गीले हो जाएंगे और तुम्हारी मदर कितनी मेहनत करती हैं और कितना अपना समय निकाल कर उन्हें वॉश करती हैं, उन्हें ड्राई करती हैं, थोड़ा तुम्हें उनके बारे में भी सोचना चाहिए और फालतू में इन्हें गंदा नहीं करना चाहिए। Don't, please don't. But Manvi did not care. अब मानव ने तो बहुत बोला कि नहीं ऐसा मत करो, लेकिन मानवी ने तो उसकी एक ना सुनी। Both reached the ground, a huge crowd had gathered. यानी कि दोनों जो थे वो ग्राउंड पर पहुंचे और बहुत सारा क्राउड इधर उधर जमा था। As the flag was flying high on its pole, Manav felt proud that he had been a responsible boy. तो जैसे वो देख रहा था कि फ्लैग ऊपर लहरा रहा था, ठीक है, झंडा ऊपर था और मानव को ऐसा फील हो रहा था, एहसास हो रहा था कि वो एक रिस्पॉन्सिबल बॉय है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन है।
तो ये हमारी स्टोरी थी और इससे हमें एक ही शिक्षा मिली that we should be responsible, हमें रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए और अपने नेशनल फ्लैग की रिस्पेक्ट भी करनी चाहिए। और देखिए, जब भी आपको अपना नेशनल फ्लैग जो हमारा तिरंगा होता है वो कहीं पर भी ज़मीन पर पड़ा हुआ दिखे तो आप उसको ज़रूर उठाएंगे और रिस्पॉन्सिबल बनेंगे अपने देश के लिए। और, और आपको गुड हैबिट्स भी लेनी चाहिए, जैसे शूज़ को गंदा ना करना। यहाँ से हमने ये सीखा, देखो मानवी ने अपने शूज़ गंदे किए, so this is a bad habit. हमें रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बनना चाहिए, ठीक है। Wear your thinking hats now. अब आप अपनी, अ, थिंकिंग हैट्स पहन लीजिए, इसका मतलब आपको सोचना है और आंसर देने हैं कुछ क्वेश्चंस के। Question 1, do you think this story is about Republic Day? क्या आप सोचते हैं कि ये स्टोरी रिपब्लिक डे के बारे में है? वाई? क्यों? आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये स्टोरी रिपब्लिक डे के बारे में है? क्योंकि यहाँ पर मानव और मानवी जो दोनों थे वो यहाँ पर फ्लैग होस्टिंग के लिए जा रहे थे और स्टार्टिंग में ही बोला गया है रिपब्लिक डे, ठीक है। It was 26 January Republic Day. तो इसका आंसर आप कैसे लिख सकते हैं? Answer 1, yes I think this story is about Republic Day because Manav and his neighbours was dressed to attend the flag hoisting. यानी हाँ, मुझे लगता है कि स्टोरी रिपब्लिक डे के बारे में है क्योंकि मानव और उसके पड़ोसी जो हैं, अ, उन्होंने ड्रेस पहनी थी फ्लैग होस्टिंग को अटेंड करने के लिए। तो ये आपका आंसर 1 हो जाएगा। अब क्वेश्चन 2 देखने से पहले देखिए, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहें, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, pick out the objects in the story and write how you use them in a responsible way. For example dress, I like to keep my dress clean. तो अब आपको कुछ चीज़ें इस स्टोरी में से लेनी है और बतानी है कि आप उनको रिस्पॉन्सिबल वे में कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि लिए ड्रेस, अगर हम ड्रेस देखें तो ड्रेस को हम रिस्पॉन्सिबल वे में कैसे यूज़ करेंगे? I like to keep my dress clean, यानी मुझे अपनी ड्रेस क्लीन रखनी पसंद है। ऐसे ही आप कुछ भी सामान ले सकते हैं, जैसे यहाँ पर शूज़ दिखा रखे थे तो आप शूज़ ले सकते हैं और लिख सकते हैं कि I like to keep my shoes clean, मुझे अपने शूज़ को क्लीन रखना ज़्यादा पसंद है। तो आप उसे रिस्पॉन्सिबल वे में कैसे यूज़ करेंगे उस चीज़ को, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन, अ, नंबर 2 का आंसर देखते हैं। This is answer number 2। तो सबसे पहले ड्रेस ले लेते हैं, I like to keep my dress clean. फिर हम शूज़ ले लेते हैं, I like to keep my shoes clean, मुझे शूज़ क्लीन रखना पसंद है। फिर flag, I will always respect my flag, आपको हमेशा अपनी फ्लैग की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, मैं हमेशा अपने फ्लैग की रिस्पेक्ट करूँगी या करूँगा, ये इसका मतलब है इस लाइन का, ठीक है। तो ये हमारा आंसर 1 और आंसर 2 होंगे। एंड आई होप आज की वर्कशीट आपको समझ आई होगी। सो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर हमारे पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगा और इस वीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प मिली तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Meet you soon in the next video. Thanks for watching.